हे गाइस, वोडाफोन आइडिया के लिए एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे कि मानो कि वोडाफोन आइडिया मौत के मुंह से वापस जिंदा होने वाली है और कुछ ना कुछ बड़ा करके दिखाने वाली है, ठीक है। ऐसा प्रतीक हो रहा है कि कुछ ना कुछ बड़ा करके दिखाने वाली है, लेकिन उसमें थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है। सबसे पहले खबर बताने से पहले मैं आपको चार्ट दिखा देना चाहता हूँ, ठीक है। इसका चार्ट पैटर्न कैसे काम कर रहा है, तो ये रहा आइडिया, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसका चार्ट पैटर्न जो है लगभग एट रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था, एट टू नाइन रुपीज़ के आसपास ही ट्रेड कर रहा था, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि ये जो लेवल है इसका, ये जो लेवल है, ये इसका जो कांस्टेंट लेवल है, मतलब इससे नीचे जाने की जब भी ये नीचे जाता है तो कुछ ना कुछ यहाँ पर कुछ ना कुछ ये बड़ा करके दिखा देता है, ठीक है। अब जब खबर आई थी कि वोडाफोन आइडिया मतलब पूरा डूबने लगा था, तब ये लगभग एट रुपीज़ के आसपास ही ट्रेड कर रहा था। जब ये खबर आई है कि वोडाफोन आइडिया को बचाने के लिए बहुत सारे लोग जो है आगे आ रहे हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, जब इसका शेयर का प्राइस देख सकते हैं थर्टीन रुपीज़ के आसपास जा चुका था और लगभग इसका डेट क्या था तो यहाँ देख सकते हैं फोर सितंबर के आसपास बताया जा रहा था। और लगभग दो से तीन दिनों के अंदर लोगों ने काफ़ी बड़ा पैसा कमाया था, लगभग 51% की जंप देखने को मिली थी। 51% का मतलब आप समझ रहे हो ना, हम जो साल भर में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते वो हमें लगभग दो से तीन दिनों में मिल रही है। और स्टॉक छोटा है, शेयर का प्राइस छोटा है, तो लोग काफ़ी ज़्यादा खरीद पाते हैं और पैसा भी बना पाते हैं। तो अब क्या होने वाला है, अब देखिए यहाँ पर जो वोडाफोन आइडिया है वो वोडाफोन आइडिया नहीं रहा, अब इसका जो एक नया ब्रांड है वो वी आई है, ठीक है। इसका नया ब्रांड वी आई है। अब देखिए वोडाफोन आइडिया ने एक अच्छा काम किया है जहाँ पर ये बता रहा है कि वोडाफोन आइडिया जो है फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास जो इसका जो अमाउंट है ये पहले क्या करेगा, निकाल के रख लेगा, किसके लिए, ए जी आर पेमेंट के लिए, ठीक है। क्योंकि एज ए प्रायोरिटी फंड, इसको प्रायोरिटी फंड इसलिए माना जा रहा है क्योंकि जब इसके ऊपर ए जी आर नहीं रहेगा ना, तो मैं बोल रहा हूँ मल्टी बगैर तो समझो बन ही गया, मल्टी बगैर तो समझो बन ही गया, लेकिन ए जी आर को जब तक ये नहीं पूरा कर सकता तब तक हमें इसको उतना कॉन्फिडेंस के साथ नहीं देखना चाहिए, ठीक है। तो प्रॉब्लम यही है, लेकिन हाँ कोशिश कर रही है, कोशिश कर रही है। अब उसके साथ साथ जो वोडाफोन आइडिया है कि वोडाफोन आइडिया जो है यहाँ पर पैसा जुटाने की भी कोशिश कर रहा है, पैसा जुटाने की कोशिश कर रहा है, या तो कोई अगर निवेशक आ जाता है, अगर कोई निवेशक आ जाता है तो भसीन जी ने यहाँ पर बताया कि अभी जो इसका शेयर का प्राइस आपको दिख रहा है लगभग इलेवन रुपीज़ के आसपास है, यहाँ पर लगभग twenty two twenty two rupees के आसपास ये जाने की कोशिश करेगा अगर कोई नया निवेशक आ जाता है तो। अभी तो ऐसा कोई है नहीं। अब वोडाफोन आइडिया ने एक और कदम आगे बढ़ाया है। वोडाफोन आइडिया यहाँ पर देख सकते हैं क्या करने वाली है, वी आई बिकमिंग को प्रेजेंट, मतलब कि यहाँ जो आईपीएल होता है उसमें ये क्या करने वाली है, क्रो को प्रेजेंटिंग स्पॉन्सर लेने वाली है ये आईपीएल में 2020 में, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिएगा तो 2018 में शायद ये लिया था, ठीक है, 2018 में, नहीं तो उसके बाद से पहले कौन लेते थे, वीवो लोग, वीवो लेते थे, ओप्पो लेते थे जो चाइना का ब्रांड था, और बहुत सारे लेते थे, लेकिन अब आइडिया लेने वाला है, मतलब मैं आपको ये इतना ही बताने वाला। और ये डील कितने में हुआ, 222 करोड़ में हुआ, 222 करोड़ में हुआ है।
तो यहाँ पर आपको बताया गया है twenty twenty sponsorship rights for the two hundred twenty two crore after Chinese mobile handset. तो पहले चाइनीज़ हो तो हुआ करता था, जो वीवो था और भी बहुत सारे ब्रांड थे, उनके बाद जो है अब कौन लेने वाला है, तो यहाँ देख सकते हैं वोडाफोन आइडिया। देखिए वीवो और ओप्पो को आ, मतलब वीवो और ओप्पो को मतलब हल्के में मत लीजिएगा, ये एक बहुत बड़ा ब्रांड है जहाँ पर पब्लिक का कंज्यूमर काफ़ी ज़्यादा है, पब्लिक बहुत ज़्यादा पसंद भी करती है और यूज़ भी करती है, क्योंकि इसका डिमांड बहुत ज़्यादा, छोटे से प्राइस में बहुत बड़ा चीज़ दे देता है चाइना वाला, इसके वजह से। अब देखिए मैं आपको डिफरेंस बताना चाहता हूँ, वोडाफोन आइडिया इतना ज़्यादा कोशिश क्यों कर रहा हूँ वापस आने के लिए। अगर वोडाफोन आइडिया वापस आ जाता है तो इतना याद रखेगा कि रिलायंस को थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा, ये नहीं बोल रहा हूँ बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। वोडाफोन आइडिया को भी थोड़ा, सॉरी एयरटेल, एयरटेल, एयरटेल को भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम इसलिए होगा क्योंकि अगर वोडाफोन आइडिया अगर खत्म हो जाता तो ये दोनों के पास बहुत बड़ा Market कैप्चर हो जाता और ये जितना रिलायंस अभी है इससे भी और भी पावरफुल हो जाता, और जो एयरटेल जितना बड़ा है, ठीक है, एयरटेल वो जितना बड़ा उससे और भी बड़ा हो जाता, और भी बड़ा हो जाता अगर वोडाफोन को कुछ हो जाता, अगर ये डूब जाता तो। लेकिन अब वोडाफोन आइडिया देखिए बहुत सारे ऐसे भी कंपनी जो वापस कर, अब ऐसे क्यों कर रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये एक खटारा है, ठीक है। उसके बाद ये देख सकते हैं, एक मान लेते हैं ये न्यू वन है, तो हम देखिए जब ये रिपेयर करते हैं ना तो हम तब तक रिपेयर करते हैं जब तक हमें उतना ज़्यादा पैसा ना देना पड़ जाए जितना से मान लीजिए कि नुकसान हो जाए, इतना ज़्यादा पैसा ना डाल दे जिससे हमें एक न्यू कार ही आ जाता है। तो हम रिपेयर करने में उतना ही पैसा लगाते हैं अगर थोड़ा बहुत लगता है तो, ठीक है। तो न्यू तब लेते हैं जब देखते हैं कि रिपेयर करने से भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो अब क्या करते हैं, रिपेयर करने से भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, ज़्यादा पैसा लग जाएगा, तो हम क्या करते हैं न्यू कार ले लेते हैं। उसी तरीके से वोडाफोन आइडिया को अगर रिपेयर करने से कोई फ़ायदा नहीं है तो वो कंपनी को छोड़ देते, छोड़ देते। लेकिन अब क्या किया है कि उसी कंपनी को उसने क्या किया, रिपेयर कर दिया गया है। अगर हम थोड़ा बहुत, अगर मैं आपको साधारण एग्जाम्पल से समझाना चाहूँ तो उसने क्या किया, एक पुराने व्हीकल्स को रिपेयर कर दिया गया है, मॉडिफाई कर देते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी भी उसमें उतनी ताकत है, चल सकती है। लेकिन अगर वो मॉडिफाई भी नहीं हो सकता या मान लीजिए रिपेयर भी नहीं हो सकता तो हम छोड़ देते हैं, तो क्या होती है, कंपनी, कंपनी बैंक्रप्सी हो जाती है, इंसॉल्वेंसी हो जाती है, कंपनी खत्म हो जाती है, लोगों के पैसा डूब जाते हैं। अब देखिए ये जो स्पॉन्सर की बात आ रही है ना आईपीएल से, इससे क्या हुआ कि इसके यूज़र्स बढ़ेंगे, कस्टमर बढ़ेंगे, जिसके बाद क्या होगा, सीएजीआर जो इसका एवरेज पर रेवेन्यू यूज़र जो आता है, तो इसका जो है एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र वो बढ़ेगा। क्योंकि पहले कितना था, अगर हम देखते हैं, पहले अगर हम देखना चाहते हैं कि इसका जो फिजियल थर्ड क्वार्टर में कितना था तो लगभग 109 के आसपास था, ठीक है। एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र 109 के आसपास ही था, ज़्यादा नहीं था, 109, वो भी ऑफिशियल थर्ड क्वार्टर में था। अब हो सकता है कि ऐसा करने से इसको ऊपर जाने की क्षमता, इसके पास कस्टमर आएंगे, कस्टमर आने से क्या होगा कि इसका एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र जो है वो बढ़ेगा, तो इसको प्रॉफिट होगा। वैसे भी इसने बोला कि भाई 5000 के आसपास जो पैसे हैं, लगभग वो क्या कर, जो है एजीआर के लिए बकाया जो बाकी है उसको पे करने के लिए रखेगा। तो हो सकता है कि वापस ये जिंदा जिंदा हो सकता है, मतलब अच्छा खासा प्रॉफिट देने के मूड में आ सकता है, लेकिन उसमें टाइम लगेगा, उसमें टाइम लगेगा क्योंकि छोटा स्टॉक है और बहुत लोगों का होप जो है वो खत्म हो चुका है। तो हो सकता है कि वापस अगर कुछ ना कुछ बड़ा करके दिखा दे, इससे पहले इसके ऊपर क्या करना है, नोटिस करते रहना है, फोकस करते रहना है कि ऐसा ना हो कि अगर अच्छा बन चुका है तो हमारे हाथ से निकल जाए। क्योंकि अगर आपको वॉरेन बफेट के बारे में सही तरीके से पता है तो मैं आपको बताना चाहूँगा वॉरेन बफेट के बाद, वॉरेन बफेट के पास भी एक ऐसी कंपनी है जो कम्युनिकेशन के लिए काम करती है, ठीक है, क्योंकि उनको पता है टेक्नोलॉजी की दुनिया कहाँ जाने वाली है वो हमें भी नहीं पता, और लोग इसी चीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा क्या करते हैं या इंटरेस्ट दिखाते हैं, ठीक है। उनका जो कंजप्शन पैटर्न है वो चेंज होता है, कंजप्शन पैटर्न है जो चेंज होता है तो उनका इंटरेस्ट, इंटरेस्ट भी चेंज होता है और उसी तरीके से पैसा खर्च करने का तरीका भी चेंज होता है। तो अगर आप देखें तो उनके पास भी एक है, क्योंकि उनको लगता है कि टेक्नोलॉजी शेयर बहुत ऊपर जा सकते हैं और कम्युनिकेशन सभी लोगों को चाहिए, सभी लोगों को इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में सभी लोगों को एक ना एक फ़ोन चाहिए। तो इसके वजह से क्या होता है कि ऐसी कंपनी को सर्वाइव करना पड़ेगा ही पड़ेगा। इस वजह से वोडाफोन आइडिया भी अभी भी ट्राई कर रहा है कि अगर मैं बच गया तो अच्छा खासा मुनाफा दे सकता। तो मैं बोलूँगा कि आप भी रिसर्च कीजिए और क्या सही है क्या गलत है आप भी फाइंड आउट करोगे तो आपको भी सही लगेगा और पैसा बनेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है बहुत सही है, आपको डीमेट अकाउंट फ्री में मिल जाएगा, वैसे भी धीरे धीरे आपको नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और देखिए एंजल और जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है, दोनों, क्योंकि इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिल पाएंगे। यहाँ पर एक ग्रुप है, ये एंजल का ग्रुप है, अगर आप इनको कॉल करके बोलोगे तो ये आपको खुद ये आपको ऐड करेंगे। यहाँ पर बताया जाएगा कौन सा स्टॉक खरीदना है, नहीं खरीदना है, कौन सा बेचना है, नहीं बेचना, और ये बताएंगे ये कि स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, टारगेट क्या होना चाहिए और इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन में कैसे लगाना चाहिए वो भी आपको बताएंगे। डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये एंजल का ग्रुप है, आप उनको बोलोगे, ठीक है, मुझे नहीं, तो यहाँ आपको ऐड करेंगे, वो भी लगभग फ्री में आपको नॉलेज देंगे, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।